हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो दोस्तों इस वीडियो में बताने वालों की वर्टसेप में अगर कोई भी आदमी आपको बार बार मैसेज करके परसान कर रहा है और आप उसको ब्लोग भी नहीं कर सकते हो जैसे कि दोस्तों अगर बार बार मैसेज कर रहा है कोई आदमी तो आपके WhatsApp में बार बार जो है उसका notification मिलता है जिससे आपको ज़्यादा फरसानी हो रही है और आप उसको ब्लोग नहीं करना चाहते हो कोई problem होगा तो मैं आपको WhatsApp के अंदर एक ऐसा setting बताने वाला हूँ दोस्तो बीना ब्लोग किये उसका notification कोई भी message कर रहा है आपको उस message को आपके WhatsApp में नहीं दिखाई देगा उसका notification आपको नहीं मिलेगा तो कैसे करते हैं चली मैं आपको बताता हूँ दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजेगा तो दोस्तो आपको जो है अपने mobile phone में WhatsApp उपन कर लेना है उपन होने के बाद जो आदमी आपको बार बार message कर रहा है उसके नाम के सामने ऐसे दबा के रखना है कुछ time उसके बाद दोस्तो आपको box नजर आएगा तीर जो है इसका archive option नाम है तो इस पे click कर दीजेगा ठीक है अब click करने के बाद दोस्तो जिस बेक्ति को आपने इस option में डाला है अगर वो बार बार message करेगा तो आपको notification नहीं मिलेगा क्या message की आपको दिखाई नहीं देगा अगर आपको देखना है तो उस उपर ही आपको option मिल जाएगा इसी पे click कर दीजेगा और जो भी message करेगा और इसके अंदर message आपको नजर आ जाएगा अब दोस्तो बाहर भी करना चाहते हैं तो फिर से आपको press करना है और इस box वाले option पे click कर देना automatic बाहर हो जाएगा तो दोस्तो यह है तरीका दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो नीचे comment करके जरूर बताईएगा कि यह information आपको कैसा लगा दोस्तो यह करते हैं वीडियो को समात फिर मिलेंगे आप लोगों से कुछ नए वीडियो के साथ जय हिंद बंदे महत्रा